Hello students how are you I hope so your study is running well और उसी प्रोसेस में चलते भे हम आगे शुरू करते हैं Last time हमारा चल रहा था formal invitation So I have completed one formal invitation annual function मान लीजी मैंने आपको annual function का invitation पढ़ा जिया वो formal था तो अगर ना वो formal invitation domestic हो domestic यानि घरेलू Like that कि किस तरीके का हो कि घरेलू invitation मैंने आपको एक example दे दिया था कि घरेलू invitation में आप उपर स्कूल का नाम नहीं लिखेंगे Then after आप scaval invitation लिखेंगे RSVP formal invitation की पहचान थी की invitation करा उसके बाद में RSVP उसी थेोरी को continue करते हुए मैं आपके लिए informal invitation informal invitation लिखेंगे अभी क्या पढ़ा हमने formal invitation अब हम पढ़ेंगे informal invitation It is not a reply ये reply नहीं है आप इस पर ध्यान देंगे कि ये informal invitation है तो आपको question मिलेगा you are Mr. Ramesh Kumar you have invited your friend Rakesh or your daughter's marriage on 15th November 2020, invite informally to come with family to come with family formal invitation सभी के लिए होते हैं informal invitation particular अपने किसी relative या अपने किसी friend के लिए होता है इसलिए इनको लिखने का जो criteria है जो फिनोमेना है जो तरीका है वो अलग होता है तो जब हम यहां पर देखिए invite informally अगर यहां formally आया है तो फॉर्मल लिखेंगे कुछ भी नहीं आया है invite an invitation आया है तो आप फॉर्मल ही लिखेंगे ठीक है अब इसमें मिस्टर रमेश कुमार अपने दोस्त राकेश को invite कर रहे हैं उनकी बेटी की शादी है 15 नौमबर की और वे और मित्र राकेश को अपने परिवार के साथ बुला रहे हैं तो कैसे invite करेंगे देखिए आपका लिखने का जो प्रोस्स होगा वो होगा इस तरीके से सबसे उपर आप लिखेंगे इन्फोर्मल इन्विटीशन यह क्या है इन्फोर्मल इन्विटीशन है क्योंकि यह इन्विटीशन जो दे रहे हैं उनका address दिया हुआ नहीं है तो हमें assumed करना हुआ तो हम assume कर सकते हैं कोई भी address 260 राम नगर नू एक्स्टेंशन जैपूर् self address यहाँ पर क्या हैगा खुद का पता जो invite कर रहा है उसके बाद आप यहाँ date लिखेंगे जिस दिन invitation लिखा जा रहा है तो आज date है 20 sorry 17th September 2020 proper lines आप छोड़ेंगे dear friend राकिश क्योंकि राकिश को आप invite कर रहे हैं फिर आप यहाँ पर फिर लाइन छोड़ेंगे क्योंकि space को classified करना space को रखना इसमें बहुत जरूरी है क्योंकि clarity इसका main theme है अगर आपका question बिल्कुल clear और साफ सुत्रे अक्सर होंगे तो marking अच्छी होती है सेफंगे, होब्योबर क्योंकि ओर रहुत्छी देप्योबर क्योंकि प्टापी, आपफदिन। पर आपका, आपका, बहुत्योबर क्योंकि और व्याप्योबर को, और I am really glad to inform you that my daughter Radha has been fixed on 15th November 2020 in evening at hotel maharaja palace in Jaipur. Therefore, you coldly invite with pleasure on on the auspicious occasion with your whole family. Then after, you can write it. You can write it. Line . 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 कर सकते हैं language जो हमने formal में सीखी थी उसका भी यूज इसमें किया जा सकता है लेकिन इसमें RSVP का जिकर नहीं होगा वो केवल formal invitations में होगा तो इस तरीके से आप एक informal invitation लिख सकते हैं अब informal invitation जो आप लिखेंगे वो invitation as it is ही लिखा जाएगा क्वेशन आप कोचे हैं मिल सकता है just suppose that as you are the principle of government senior secondary school by का रास्ता उदैपूर यह आप लिख सकते हैं कोई अच्छा address लिखें सहेलियों की बाड़ी की बाड़ी आप लिख सकते हैं सहेलियों की बाड़ी उदैपूर 9 aku ici और वे समकाटा आप लिखेंगे to the SDM of your area in the inauguration, inauguration of health club in school, school as a chief guest, chief guest के रूप में, आप SDM के आपके छेत्र के जो SDM है, उनको इन्वाइट करें, कि health club का inauguration उद्घाटन करना है, तो इसका उद्घाटन करने के लिए जब आपको इन्वाइट करेंगे, किसके द्वारा, प्रिंसिपल के द्वारा, प्रिंसिपल कहां किया है, गोवर्मेंट, सीनियर, सेकेंडरी, स्कूल, सहिल्यों की बाडी, क्या करना होगा, pattern, ये तो marriage का था, तो obviously ये पूरा का पूरा message change होगा, पर तरीका change नहीं होगा, क्यों, क्योंकि जो addresses वगरे है, वो उसी के coding लिखे जाएंगे, तो आप देख सकते हैं, लिखने वाला कौन है, ये वाला तो आप उतार सकते हैं, और उसके बाद, next वाला, इस question को आप कैसे करना है, question सामने हैं आपके, school के principle, invite कर रहे है, sdm po, तो school का address क्या होगा, government senior secondary school, government senior secondary school, शहलियों की बाडी, उदे पूर, date कब की है, 17th, September, 2020, किसको invite कर रहे है, dear, sdm, sir, अब, इसका message कैसे लिखेंगे आप, question आपने लिख लिए होगा, आपने लिखेंगे, आपने लिखेंगे, कर्यारश किफेंग Constitution, कर्यार्श पेंगे, लिवaiser, लिखेंगे, लिखेंगे, it isn't it? a health health club on this great occasion occasion of inauguration ceremony. अगर आपकी लेंग्विज थोड़ी डिस्टर्ब भी मानलो हो जाए तो इसमें गलती होने की चांस कम होते हैं. And the first one national inauguration ceremony on 15th November 2020 in school campus, school at 10 a, you are cordially invited as a chief guest, where benign presence, benign presence is requested to join our children, aur join our students, be aap kar sakte in thanking you, yours sincerely. कोई नाम है प्रिंसिपल का तो नाम लिख सकते हैं, और फिर आप इसको पूरा बोक्स में डाल सकते हैं, पूरा सिधा आप लाइनों को स्केल से खिचेंगे, और फिर बता यह आप जरूर लिखेंगे, तो इस तरीके से आपका यह invitation informal पूरा हो गया, पहले हमने formal invitation लिखा, वो कैसे लिखा जाएगा, domestic भी बताया, school का भी बताया, इसमें चाहिए domestic हो, चाहिए school का हो, दोनों ही invitation किस तरीके से लिखे जाएंगे, कि उपर self address जो invite कर रहा है, यहां पर वो date जिस दिन हम invitation लिख रहे हैं, dear sdm sir, तीसरी बात जिसको हम invite कर रहे है, I feel proud and pleasure, मुझे बहुत ही गर्व महसूस होता है, खुशी भी होती है, to inform you आपको सुचित करते हुए, और informing you भी कर सकते हैं, कोई language आपकी होनी चाहिए, मैं तो आपको एक advice की रूप में लिखा रहा हूं, informing भी कर सकते हैं, यह भी सही, informing you, that our school is going to open a health club, हाँ के हमारा school, एक health club खोलने जा रहा है, on this great occasion, inauguration ceremony, कौन से occasion पर, great occasion किसका है, inauguration ceremony का उभी गाटन समार हो है, किसका health club open हो रहा है, इसके उपर, on 15th November 2020, school campus at 10 a.m., you are coldly invited, as a chief guest, आपको हार्दिक रूप से, एक chief guest के रूप में आमंत्रित किया जाता है, your benign presence is requested to join our students, और आप से विनित उपस्तिती की विन्ती की जाती है कि हमारे students के साथ, आप सामिल हों, तो अगर आप हमारे student के सामिलोंगे तो अच्छा लगेगा, thanking you, you are sincerely, R.C. Sharma principle के द्वारा, invitation लिखा गया है, इससे SDM साब पढ़ेंगे, फिर वो अपने reply करेंगे, reply हमने अभी पढ़ा नहीं है, तो हमारे next video में, हम reply पढ़ेंगे, कि कैसे invitations का reply दिया जाता है, तो ज्यादा तर reply हमारे syllabus में होते हैं, लेकिन हमें यह पता होना चाहिए, कभी-कभी invitation भी पूछ लेते हैं, कि invitation कैसे लिखे जाते हैं, तो formal और informal invitation इस तरीके से लिखे जाते हैं, अब formal और informal reply आई कैसे लिखी जाती है, वो हम आपको convey करेंगे, हमारे next video में, और next video आए का formal replies का, thank you very much.